तो सबसे पहले यहां पे हमें जो काम आने वाला है वह एरफुन का पुराने अपकी घर में अगर एब पढ़ा हो उसमें से आपको दो वायर को ले लेनी है दो वायर के चोटे-चोटे पीस को टुकड़े को ले लेनी है अब इसका यूज हम वहां पे करेंगे जब हम इस फोन गे स्पीकर यहां से हम वायर को बराबर करते हैं ayamivamente एदर करते आये और एThere से हम बराबर करेंगे तो यहां पे तेख सकते एक वायर जो कटा हुआ является वह छोटा पड़ा है तो इसी गैप को इसी को पूरा करने के लिए हम यहां पे दो वायर के दो एएर्फॉन के वायर के पीस को ले लिया है पूरा बैए अन्य फॉन के वायर को अब इस वायर पर से सबसे पहले हम में paint हाथा नहीं होती है इस पे paint का layer चड़ा होता है अगर आप इसे ऐसे ही connect करिएगा हाथ से तो यह work नहीं करेगा यह speaker नहीं पज़ेगा तो इसके paint को हटाने के लिए आपको simply इस प्रकार से और इस रंगे में आपको यह वायर जो है इसको डूबो करके कुछ देर तक यहां पर रखिएगा तो इसके ऊपर का जो paint है उतर जाएगा और इस पर रंगा का पे जो परत है layer चड़ जाएगा ठीक है तो इस प्रकार से अगर करिएगा तो इसका जो जो भी कट्पिस था ठीक है एरफं का वायर का जो कट्पिस था उस पर weई हमने दोनों तरब से रंगा का परत को चड़ा दिया है ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं यह कटपीस वाला है यहां पर चड़ा है और यहां पर भी रंगा का परत चड़ चुका है और यह एरफोन वाला है speaker वाला और यह earphone वाला सब हमने we could not have connect करते हैं को यहाँ पर हम connect कर रहे हैं earphone वाले या41 speaker वाले पर speaker वाले wire में यहाँ फेलों wire को यहाँ पर connect कर दिया है अब यहां पर हम मجबूति के लिए यहांपर गाठ लगा देते हैं कुछ इस प्रकास से इसमें गाट लगा देंगे ताकि जब भी यह एरफून खीचेगा स्पीकर जब कानम लगा होता है तो मोबायर इधर उदर होने से खीचता है इसलिए यह पे गाट लगा देंगे ताकि यह काफी मजबूत हो जाए और यह जल्दी टूटे खुले नहीं इसलिए यहां पे हमने जोआइंट के पास गाट लगा दिया है ताकि यह काफी मजबूत हो जाए अब देखी यह है हेट स्रिंक ठीक है यह पतला वाला हेट स्रिंक पाइप है तो इस पाइप को यहां पे हम लगाएंगे जो जहां भी खुला थै जहां भी वायर यहां पे के लिए इसी को यहां पे तोपने के लिए यहां पे देखी वायर जहां तक खुला है उसके नापी के अनुसार यहां पे हीट स्रिंक पाइप को काट लेनी है उसके बाद से यहां पे जो खूला वाला वायर है उसमें डाल देनी है कुछ इस प्रकार से ठीक है उसके बाद से यहां पे आप देख सकते हैं मैंने पाइप को डाल दिया है हेट स्रिंक को और उससे मोटा वाला हेट स्रिंक वाला यह पाइप है ठीक है इसे हम थोड़ा बड वाले वायर को थोड़ा मोर्ती वाले हateg़े वाले ही इस तरी कोUDविश्व को थोड़ा रखा और इसे यह फोन वाले वायर में कुछ इस प्रकार से पूरे डाल दिया और डालने के बाद से उसके बाद से इसे वायर को हम कनेक्ट करेंगे ठीक है यहां पे देखिए अब ये दोनों वायर को यहां से हम connect कर देंगे ठीक है, तो यहां पर हम paste लगाते हैं ताकि यह सफाई के साथ rolling हो सके मजबूत भी हो सके इसलिए यहांपर हम rolling कर देते हैं paste को लगा करके और यह दूसरा वायर में भी paste लगाएंगे और इसमें भी rolling कर देंगे description box में उसका मैंने लिंक डाल दिये वहां से उसे आप इजली बाई कर सकते हैं घर मगा सकते हैं अब यहां पर देखिए जैसे इधर हमने गाठ लगा था उस सेम वैसे इधर भी हम गाठ लगा देंगे ताकि दोनों तरब से मजबूत हो जाए यहां पर इस एयर फोन में दो ज जोंट हो गया अगर आपका एहर फोन में अगर वायर चोटा नहीं है तो १ैस फोन में से एक ही जॉइंट होगा तो यहां पर देख सकते हैं दोनों तरफ में ने दोनों जॉइंट पर गेठर लगा लिया और यह काफी मजबूत हो गया अब उसके बाद से जो मोटा वाला हेट सिंग पाइप अपने डाला था उसको यह जो खुला हुआ है ठीक है जहां पर यह जॉइंट हमने किया है अभी अभी उसके उपर कुछ इस प्रकार से चड़ा देनी है इस मोटे वाले हीट सिरिंग पाइप को देखिए ताकि यह जो खुला एरिया है यह बिल्कुल कवर हो जाए और बिल्कुल पाता ना चले कि यहां पर जॉइंट इस प्रकार से अगर आप से कियेगा ठीक है तो यह बिल्कुल पिचक जाएगा पिचक की एकदम से ब्राबर हो जाएगा जैसे एयरफोन का वायर था वैसे यह प्लेन हो जाएगा पतला हो जाएगा ठीक है यह बिल्कुल भी पाता नहीं चले यहां पर देख सकते हैं कोछ यहां पर आप देख सकते हैं दोनों वायर को हम आगर एकटा करते हैं तो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत अगर देखीदा पास से भी पता नहीं चलेगा यह पर देख सकते हैं कुछ सब्श fire प्रकार से यह नए कर जैसे बिल्कुल हो गया है और है град पर कर्राया अगर आ का सकते हैं और अपने एरफून को घ्क कर सकते हैं वीडियो का लायक कर जिएगा अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेलबबिभी प्रेश कर लिजेगा और चेर करिएगा उन लोग पास जिन लूगों को इस वीडियो की जरूरत है thanks for watching